Hello student, Jamuni Lal online classes में आपका स्वागत है। आज हम मध्यकाल भारतीय इतिहास में भक्ति आंदोलन के बारे में चर्चा करेंगे। मध्यकालीन भारतीय सामाजिक सांस्कृतिक को जानने समझने के लिए भक्ति आंदोलन एक महत्वपूर्ण चैप्टर है। भक्ति आंदोलनों के उदय के कारणों के रूप में इसकी पृष्ठभूमि जाननी जरूरी है। और भक्ति आंदोलन क्यों प्रारंभ हुआ, भक्ति आंदोलन की प्रकृति कैसी रही एवं इसका प्रसार संपूर्ण भारत में किस प्रकार हुआ और उसके परिणाम क्या हुए, इन समस्त बातों को आज हम जानेंगे। जिस प्रकार सूफी आंदोलन ने भारत में इस्लाम के कट्टरपंथी स्वरूप को खत्म करने में मदद की, उसी तरह भक्ति आंदोलन के आदर्श और विश्वासों का धीरे धीरे संपूर्ण भारत में प्रसार से हिंदू धर्म के अंदर ब्राह्मणवाद एवं आडंबरवाद का जो परंपरा चल रहा था, उसको भक्ति आंदोलनों ने एक तोड़ने का काम किया। हिंदू धर्म सदियों से ब्राह्मणवाद के भारी कर्मकांड, अंधविश्वास और रूढ़िवादियों के विचारों तथा पद्धतियों से आक्रांत था। इसने वैदिक धर्म के सार को पीछे धकेलकर धर्म का एक अविभाज्य स्वरूप पेश किया था। हिंदू धर्म का जो उदात्त आध्यात्मिक रूप था, वह इन आडंबरों में कारण लगातार दबता जा रहा था। यही कारण है कि अलबरूनी ने भी भारतीय धर्म के बारे में बड़े दुख के साथ कहा था कि भारत में नेक आस्था सिर्फ गिने चुने संभ्रांत और शिक्षित लोगों के पास ही है। और इसी संदर्भ में सातवीं शताब्दी के बाद से भारत भारत में भक्ति आंदोलन का उदय अत्यंत महत्वपूर्ण साबित हुआ। मूल रूप से भक्ति का तात्पर्य ईश्वर एवं व्यक्ति के मध्य रहस्यवादी संबंधों पर बल देना है। भक्ति संतों के अनुसार व्यक्ति को ईश्वर की अनुभूति, ज्ञान, कर्म मात्र में ही नहीं बल्कि व्यक्तिगत आस्था एवं प्रार्थना में भी संभव है। भक्ति चूंकि हिंदू धर्म का एक प्रमुख अवयव है, अतः इस आंदोलन से मध्यकालीन हिंदू धर्म में काफी सुधार हुआ और इसका पर्याप्त कायाकल्प भी हुआ। अब धार्मिक चेतना बहुदेववाद की जगह एकेश्वरवाद पर केंद्रित हो गई। पूर्व की भांति बलि चढ़ाने और लंबे समय तक तपस्या करने जैसी प्राचीन परंपराओं के स्थान पर श्रद्धा और भावना से परिपूर्ण भक्ति ने स्थान ले लिया। एक समान सामाजिक धार्मिक व्यवस्था के तहत भक्ति ने प्रेममय ईश्वर के समक्ष भाईचारे और समानता के विचारों को बढ़ावा दिया तथा इस्लामी भावना और विश्वासों के साथ समन्वय भी स्थापित किया। भक्ति का संबंध रूमानी जगत से माना जाता है, जिसमें ईश्वर के प्रति संबद्धता, वफादारी, एकरूपता होने पर बल दिया जाता है। जहाँ पूर्व में प्राचीन काल में भक्ति के तत्व धर्म ग्रंथों यानी वेदों, उपनिषदों, भगवत गीता में देखने को मिलते हैं, किंतु एक सघन रूप में इसका उदय सातवीं शताब्दी से पहले प्राय नहीं देखा जाता। भारतीय धर्म में जिस प्रक्रिया को भक्ति आंदोलन कहा गया है, वह सातवीं शताब्दी से लेकर सोलहवीं सदी तक की शताब्दी के दौरान व्याप्त रहा और वास्तविक रूप में देखा जाए तो उसकी गति आज के युग में भी बनी हुई है। भक्ति धर्म के उस स्वरूप का वर्णन करती है जिसमें भक्त को अपने इच्छित ईश्वर के प्रति व्यक्तिगत श्रद्धा को धार्मिक जीवन का अंग माना जाता है। शुरुआत में कृष्ण भक्ति और बाद में राम भक्ति को बढ़ावा मिला, किंतु नई भक्ति का जन्म सातवीं शताब्दी में दक्षिण भारत में हुआ और यह तमिल के नयनार और अलवार संतों की भावपूर्ण रचनाओं के कारण ऐसा हुआ, जिसमें अक्सर मोहक छवियाँ प्रस्तुत की जाती थी। दक्षिण भारत में भक्ति लगभग तीन शताब्दियों तक फलती फूलती रही और इन शैव और वैष्णव दो प्रमुख धाराओं के कारण यह व्यापक रूप से फैलता गया। यह तमिल संस्कृति का प्रारंभिक एवं निर्णायक दौर था। भक्ति आंदोलन के उद्भव के संबंध में विभिन्न प्रकार के मत भी दिए गए हैं। ऐसा माना जाता है कि भक्ति और ईश्वर की एकता का विचार हिंदुओं ने ईसाइयों से प्राप्त किया था, जबकि दूसरे लोगों का मानना है कि भक्ति आंदोलन का उद्भव इस्लाम धर्म के आगमन के फलस्वरूप हुआ। इस क्रम में उल्लेखनीय है कि शंकराचार्य का अद्वैतवाद का सिद्धांत भी इस्लाम धर्म से ही प्रभावित था। इसके बावजूद मान्यताएँ तर्कसंगत नहीं मानी जाती। उत्तर भारत की अपेक्षा दक्षिण भारत में कई संतों ने देश के विभिन्न हिस्सों में भक्ति को लोकप्रिय बनाने और उसका प्रसार करने में योगदान किया।
भक्ति की सामान्य विभिन्न दर्शन ग्राही और सार्वभौम भावना से जन समुदाय शीघ्र प्रभावित होता गया और आबादी का एक बड़ा हिस्सा भक्ति की महान परंपरा का अनुयायी हो गया। उत्तर भारत में यह अत्यधिक लोकप्रिय था। दक्षिण भारत से भिन्न उत्तर भारत के भक्ति संतों ने सूक्ष्म तात्विक मीमांसा पर अधिक चिंतन नहीं किया। ये आमतौर पर अपरंपरागत और कर्मकांड विहीन उपासना की पद्धति पर ज़ोर देते थे। इसके अतिरिक्त उत्तर और पश्चिम के संत उपासना पद्धति के दृष्टि से सगुण और निर्गुण वर्गों में विभाजित हो गए। जहाँ सगुण वर्ग के संतों का मानना था कि ईश्वर के अनेकों रूप हैं और उसकी पूजा साकार मानकर की जानी चाहिए, जबकि निर्गुण धारा के संतों का मानना था कि ईश्वर का कोई आकार नहीं होता। दक्षिण भारत में रामानुजाचार्य ने भक्ति आंदोलन को वैचारिक आधार प्रदान किया और दर्शन के स्तर पर इसे स्थापित भी किया। रामानुज रामानुज ने अपने विशिष्टाद्वैत द्वारा यह प्रतिपादित किया कि जगत वास्तविक है, जगत शरीर है, ब्रह्म है, जीव है और जगत को धारण करते हुए इसका नियमन करता है। इस प्रकार ब्रह्म विशेषण से युक्त और विशिष्ट है। इस जगत को वास्तविक मानकर इसे महत्व देने में ही भक्ति की प्रमुखता एवं उसकी करुणा है। रामानुजा के प्रभाव से ही भक्ति की धारा महाराष्ट्र पहुँची, जहाँ ज्ञानेश्वर, हेमाद्री, चक्रधर आदि भक्ति संतों से लेकर रामनाथ, तुकाराम और नामदेव जैसे नाम शामिल हैं। महाराष्ट्र में भक्ति रचनाएँ मराठी में लिखी गई और इसकी शुरुआत तेरहवीं शताब्दी में ज्ञानेश्वर की रचनाओं से हुआ। महाराष्ट्र में भक्ति साहित्य की प्रथम पुस्तक भगवत गीता पर मराठी भाषा में लिखा हुआ है, जिसे ज्ञानेश्वरी कहते हैं, जिसे स्वयं ज्ञानेश्वर ने लिखा था। इन्होंने नाथ संप्रदाय की दीक्षा ली थी और बाद में भक्ति का ऐसा स्वरूप विकसित किया, जिसके तहत पंढरपुर में विठोबा गुफा में तीर्थ यात्रियों हेतु एक नियमित तीर्थ स्थल विराजमान हो गया। उनके इस आंदोलन को बरगा आंदोलन के रूप में प्रसिद्धि मिली। क्षेत्र में अनेक संत कवियों ने इनका अनुसरण भी किया और इन्होंने भी सामाजिक जीवन का परित्याग नहीं किया, बल्कि इनकी आध्यात्मिक गतिविधियों के नियम और अनुष्ठान ऐसे थे जो उन्हें उत्पादन संबंधी किसी भी काम में मदद पहुंचाते थे। वे पारिवारिक संबंधों पर बल देते थे, जिससे वे भक्ति को आत्मसात कर सके। महाराष्ट्र में बरगा आंदोलन ने हिंदू धर्म का जीर्णोद्धार तथा मराठा संस्कृति और भाषाई पहचान को एक नया नाम दिया।
इसी प्रकार कर्नाटक में वीर शैव या लिंगायत संप्रदाय की स्थापना वासव नामक भक्त संत ने की। वीर शैववादियों का मानना था कि शिव ही सर्वोच्च ईश्वर है। लिंगायतों ने एक ऐसे ईश्वर की रहस्यमयता पर अधिक चिंतन नहीं किया जो सब में व्याप्त है, फिर भी विशेष मंदिरों में प्रकट होता है, बल्कि उन्होंने इस बात पर बल दिया कि सच्चा मंदिर मनुष्य के भीतर ही है। परिणाम स्वरूप मंदिरों को एक संस्था के रूप में केंद्रित होने तथा उनके पुजारियों को त्यागने का प्रचलन प्रारंभ हुआ। उत्तर भारत में भक्ति आंदोलन का जबरदस्त प्रसार था। रामानंद दक्षिण से भक्ति को उत्तर लेकर गए। इन्होंने अपने शिक्षाओं का प्रचार आम बोलचाल की भाषा हिंदी में किया। उन्होंने राम को सर्वोच्च ब्रह्म के रूप में माना और सभी दुर्गुणों का विरोध किया। उनके शिष्यों में सभी जातियों एवं धर्मों के लोग थे। रैदास, चमार, कबीर, जुलाहा, सेन, नाई, साधन, कसाई, धन्ना, जाट, ये ऐसे अनुयायी थे जो रामानंद की शिक्षाओं का प्रचार एवं प्रसार किए। इन लोगों का दो वर्ग सगुण और निर्गुण में विभाजित भी हुआ। सगुण ऐसे लोग थे जो थोड़े परिवर्तनों के साथ प्राचीन विश्वासों एवं रीतियों को मानते रहे तथा सुधारवादी के रूप में निर्गुण माने जाते हैं, जो रूढ़िवादिता से युक्त हिंदू मुस्लिम एकता के समन्वय हेतु प्रयत्नशील थे। सगुण व निर्गुण का अंतर अवतार एवं लीला की अवधारणाओं से है, पर दोनों की भक्ति का मुख्य लक्षण भगवत विषयक रीति एवं अनन्यता ही है। उत्तर भारत में भक्ति को सशक्त रूप से प्रसारित करने में दो महान संतों का विशेष योगदान रहा और ये दो संत हैं नानक और कबीर, और ये दोनों ही निर्गुण संप्रदाय से आते हैं। कबीर ने जहाँ एक और बौद्ध सिद्धों और नाथों की साधना पद्धति को अपनाया था तथा सुधार परंपरा के साथ वैष्णव संप्रदायों की भक्ति भावना को ग्रहण किया था, वहीं दूसरी ओर राजनीतिक, सामाजिक, धार्मिक एवं आर्थिक असमानता के विरुद्ध इन्होंने अपनी रचनाओं में एक जबरदस्त प्रतिक्रिया भी दिखाई। उन्होंने जनसाधारण को आम बोलचाल की भाषा में ही बताया कि निर्गुण ब्रह्म सबका है, उस पर किसी विशिष्ट वर्ग, विशिष्ट धर्म या जाति का अधिकार नहीं है। ये शुद्ध रूप से गृहस्थ बने रहे एवं शारीरिक श्रम की प्रतिष्ठा को मानव जीवन की सफलता का आधार भी बनाया। अपनी रचनाओं में कबीर ने अंधविश्वासों, व्रत, उपासना, कर्मकांड, तीर्थ आदि पर जोरदार व्यंग्य किया। पौराणिक हिंदू मत के साथ साथ इन्होंने मुसलमानों की रूढ़िवादी धार्मिक परंपराओं का भी विरोध किया।
धार्मिक क्षेत्र में वे सच्ची भक्ति भावना को प्रकट करते हैं। उन्होंने बताया कि ईश्वर का सच्चा स्थान भक्त का हृदय होता है, यह न कि मंदिर और मस्जिद। उनके अनुसार जोग, जाप, माला फेरना सारा कुछ पाखंड है। वे समाधि, सत्संग, गुरु उपदेश, हरि भजन इत्यादि की सुख अनुभूति का चित्रण अपनी इंद्रिय तीव्रता के साथ करते हैं। कबीर ने मध्यकालीन विषम सामाजिक व्यवस्था का डटकर विरोध भी किया। उन्होंने समाज के आर्थिक ढांचे पर ही प्रहार किया तथा जिस तथ्य को मार्क्स व एंजल ने आधुनिक युग में पहचान की, उस तथ्य को कबीर ने बहुत पहले ही पहचान लिया और घोषणा की कि समाज और राष्ट्र में अधिकतर विवाद अर्थव्यवस्था में असमानता के कारण आते हैं। उस समय किसान, शिल्पी, मजदूरों की आर्थिक सामाजिक स्थिति काफी दयनीय थी। इस प्रकार कबीर का प्रभाव तीन क्षेत्रों पर पड़ा: वर्ण व्यवस्था पर चोट, सांप्रदायिक तत्वों का बहिष्कार तथा भक्ति की सादगी एवं व्यापकता। कबीर ने कबीर पंथ नामक एक समुदाय की स्थापना भी की। कबीर की शिक्षाओं ने कई संप्रदायों का उदय हुआ। नानक उनके प्रमुख शिष्य थे, जिन्होंने सिख समुदाय की स्थापना की। जिन्होंने जाति विहीन सार्वभौम नैतिक कर्मकांड, विरोध, उच्च आध्यात्मिक धर्म का घूम घूम कर प्रचार प्रसार करना। नानक के अनुयायी अपने को सिख कहने लगे और उन्होंने एक नए पंथ की शुरुआत की। हिंदू मुस्लिम एकता स्थापित करने में भी नानक का काफ़ी अहम योगदान रहा है। इन्होंने अपने गहन चिंतन के फलस्वरूप समन्वय का एक मार्ग अपनाया था और यह वह चीज़ है जो उन्होंने अन्य संतों से अलग करती है। महान विद्वान कनिंघम के अनुसार नानक ने सुधार के सच्चे सिद्धांत का बड़ी सूक्ष्मता से साक्षात्कार किया और ऐसे व्यापक आधार पर धर्म की नींव रखी जिसके द्वारा गुरु गोविंद सिंह ने अपने देशवासियों में एक नवीन राष्ट्रीयता को, भावना को जन्म दे दिया। इसी कड़ी में राजस्थान में दादू दयाल नामक सोलहवीं शताब्दी के निर्गुण संप्रदाय के एक महान भक्त हुए, जिन्होंने कबीर की शिक्षाओं का अनुसरण किया। दादू ने ईश्वरीय भक्ति को समाज सेवा मानवतावादी दृष्टि से संबंध किया। परमात्मा के उपासक संत संप्रदाय में दादू की यह विशेषता यह है कि उन्होंने पुस्तकीय ज्ञान का तिरस्कार न कर लिखित रूप में संत वाणियों की।
शिक्षाओं को प्रसारित करने पर ज़ोर दिया। दादू ग्रंथावली की प्रमुख संकल्पना है गुरु की संकल्पना। दूसरी ओर रैदास निर्गुण पंथ के रहस्यवादी उपदेशक थे। उनकी रचनाओं में भी रूढ़िवादी तत्वों पर जोरदार प्रहार किया गया। उत्तर भारत की सगुण भक्ति परंपरा में ही तुलसीदास, सूरदास, मीराबाई, चैतन्य आदि प्रमुख नाम है। तुलसीदास जो कबीर के सम, जो कि अकबर के समकालीन थे, राम के अनन्य भक्त थे। इनका प्रसिद्ध ग्रंथ रामचरितमानस राम कथा के साथ साथ हिंदू धर्म के विभिन्न पहलुओं को उजागर करता है। तुलसी जी ने पूर्ण समर्पण की भावना के माध्यम से स्थापित आध्यात्मिक और लौकिक मान्यताओं को लोक मंगल की भावना के रूप में स्वीकृति प्रदान किया। सूरदास ने कृष्ण भक्ति शाखा के प्रधान के रूप में अपनी पहचान बनाई। उनकी रचनाएँ सुर सागर में संग्रहित है, जो करुणा से ओतप्रोत एवं भक्ति भाव से परिपूर्ण है। इनकी रचनाओं में सभी प्राणियों के प्रति एक स्नेह दिखने, देखने को मिलता है। महिला संत और कवित्री मीराबाई, ये सोलहवीं शताब्दी की एक राजपूत राजकुमारी थी। वह कृष्ण भक्ति के प्रति समर्पित थी और कृष्ण को अपना प्रेमी पति मानती थी। इसी हेतु उन्होंने कहा भी, मेरे तो गिरधर गोपाल दूसरो न कोई, जाके सिर मोर मुकुट मोरो पति सो होई। इन्होंने कुरीतियों की निंदा की, विरोध के तीखेपन को न केवल नम्र बनाया, बल्कि उसमें व्याप्त प्रहार की प्रवृत्ति को भी परिष्कृत किया। हालाँकि कबीर और नानक की भांति ये सुधारक या उपदेशक के रूप में प्रचलित नहीं हुई। दूसरी ओर बंगाल में चैतन्यवादी आंदोलन, भक्ति आंदोलन का एक प्रमुख स्तंभ है। इनका आंदोलन पुनर्जागरण विषयक आंदोलन था। इनके शिष्य सभी वर्ग के लोग थे। ये कृष्ण के अनन्य भक्त थे। इनके उपदेशों का सार यह है कि यदि कोई व्यक्ति भगवान श्री कृष्ण की उपासना करता है तो हम माया के जाल से मुक्त हो जाता है। कृष्ण भक्ति में भाव विभोर होकर नाचने के भाव में कुछ सूफियों जैसी आनंददायक व्यवस्था चैतन्य की भक्ति में भी दिखती है। इसमें ब्रह्म की आनंद का अनुभव किया जाता है। चैतन्य आंदोलन की जिस then को आज समस्त बंगाल का सम्मिलित दायित्व माना जाता है, वह इस आंदोलन में भाग लेने वाले द्वारा सृजित व्यापक साहित्य भी लिखा गया। पंजाब से लेकर दक्षिण बंगाल और गुजरात तक भक्ति आंदोलन का प्रभाव एक संपूर्ण रूप से फैलता रहा। अगली कक्षाओं में हम भक्ति आंदोलन का परिणाम के बारे में जानेंगे।